Welcome back to all of you. We are talking about pronouns, जिसमें हमने प्रोनाउन स्टार्ट किया और उसमें हम अपना pronoun number one personal pronoun के बारे में बात कर रहे थे। तो प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा कि कहाँ हम Subjective case का यूज़ करते हैं, कहाँ हम Objective case का यूज़ करते हैं। उसमें से एक केस हमने देखा Possessive case, और आज हम इसी Possessive case के बारे में ही बात करेंगे, राइट। तो हमारे सामने यहाँ पर है एक Possessive Adjective और दूसरा है Possessive Pronoun. क्या डिफरेंस होता है और कैसे हम इनका यूज़ करते हैं, इस वीडियो में हम इसका डिफरेंस समझेंगे। Let's begin. बात करें Possessive Adjective की, राइट। तो पिछले वीडियो में जैसा कि हम देख चुके हैं कि Possessive Adjective, आई का Possessive Adjective, अगर हम आई का पोजीशन बताते हैं किसी चीज़ के ऊपर तो उसके लिए हम माई लगाते हैं। अगर बात करें हमारी, तो वी का Possessive Adjective होता है our, you का Possessive Adjective your, दे का देयर, ही का हिज, शी का हर और इट का it, it's होता है। तो ये होते हैं Possessive Adjective. अब जैसे कि हमें मालूम है कि ये जो एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव का मतलब होता है कोई भी ऐसा वर्ड जो कि नाउन की विशेषता बताता है या फिर प्रोनाउन की विशेषता बताता है। अब क्योंकि हम यहाँ पर Possessive Adjective के बारे में बात कर रहे हैं तो Possessive Adjective ऑलवेज नाउन के पहले यूज़ किया जाता है, राइट। इसका यूज़ हमेशा नाउन के पहले होगा। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आ रही है कि इनके बाद में हमें कंपलसरी नाउन की ज़रूरत होगी, नाउन के साथ में ही हम इनका यूज़ कर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर देखेंगे Possessive Pronoun, ये क्या होते हैं और इनका यूज़ कैसे होता है। Possessive Pronoun भी वस्तु के ऊपर, किसी व्यक्ति के ऊपर, रिलेशनशिप या फिर बिलोंगिंगनेस, ये सब बताने के लिए इनका यूज़ होता है, राइट। लेकिन इनके साथ में हम नाउन का यूज़ नहीं करते। तो पहले हम ये देखते हैं कि Possessive Pronoun होते क्या हैं। जैसे कि माई होता है Possessive Adjective और माइन होता है Possessive Pronoun. आई का Possessive Pronoun होता है माइन, राइट। You का, सॉरी, we का Possessive Pronoun होगा आर्स, you का Possessive Pronoun योर्स, दे का देयर्स, ही का हिज ही रहेगा, Possessive Adjective और Possessive Pronoun सेम होता है इसका। शी का हर, इसमें एस लगा देंगे, हर्स हो जाएगा, और इट का इट्स, राइट। ये होते हैं सारे Possessive Pronoun. अब जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो एडजेक्टिव है, अब एडजेक्टिव है इसका मतलब कि ये इसका यूज़ नाउन से पहले ही होगा। लेकिन बात करें प्रोनाउन की, तो अब क्योंकि ऑलरेडी ये Possessive Pronoun है और प्रोनाउन के बाद में हम नाउन का यूज़ नहीं करते, तो इसका मतलब ये है कि इनके साथ में हमें नाउन का यूज़ देखने को नहीं मिलता। बात एक ही है, पोजीशन Possessive Adjective भी बताते हैं और Possessive Pronoun भी हमें पोजीशन ही बताते हैं, लेकिन Possessive Adjective हैं तो इनके साथ में नाउन आएगा और Possessive Pronoun है तो हमें इसके पीछे नाउन की ज़रूरत नहीं होती, राइट। ये विदाउट नाउन ही आएंगे। अब हम इसको अच्छे से समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स का यूज़ करेंगे और एग्जाम्पल को सॉल्व करके हम इसे समझेंगे, इसके कॉन्सेप्ट को, राइट। Let's begin. तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ एग्जाम्पल्स हैं रिलेटेड टू Possessive Adjective. आइए देखते हैं कि हम कौन सा Possessive Adjective किस सेंटेंस में यूज़ करने वाले हैं। सेंटेंस नंबर वन है I really like Mister Sutton, he is. अब देखो यहाँ पर मिस्टर सटन की बात हो रही है, ये थर्ड पर्सन है, ही की बात हो रही है, राइट। तो अब वो फेवरेट टीचर है, ये किसका है? जैसे कि मुझे ये मिस्टर सटन ये पसंद है और वो मेरे, अब ये जो ही आ रहा है ये मिस्टर सटन के लिए आ रहा है, मेरे फेवरेट टीचर हैं। इसका मतलब कि आई का यूज़ यहाँ पर होगा, लेकिन ये फेवरेट टीचर, मेरे फेवरेट टीचर, तो आई का Possessive Adjective होता है माई, राइट। तो पूरा सेंटेंस बनेगा I like Mister Sutton, he is my favourite teacher. दूसरे एग्जाम्पल पर आते हैं, Sara did not invite me, सारा ने मुझे इनवाइट नहीं किया था। टू, अब सारा की बर्थडे पार्टी होगी, इसीलिए यहाँ पर सारा के लिए यहाँ पर सारा का Possessive Adjective हो जाएगा हर, क्योंकि ये फीमेल है और फीमेल रिप्रेजेंटिंग के लिए हम हर लगाते हैं Possessive Adjective. इसमें एक चीज़ जो कॉमन है हमें देखने को मिल रही है नाउन। देखिए टीचर नाउन है, पार्टी नाउन है, बर्थडे पार्टी, अब इनके आगे नाउन लगा हुआ है तो ये Possessive Adjective हुए। Question number three, Parul and Karen phone me. Parul और कैरन ने मुझे फ़ोन किया फ्रॉम उनके हाउस से जो कि इबिज़ा में था। अब ये पारुल और कैरन नंबर ऑफ पर्सन है यहाँ पर टू, उन्होंने उनके घर से फ़ोन किया। तो अब क्योंकि ये पारुल और कैरन थर्ड पर्सन है और प्लूरल है, थर्ड पर्सन प्लूरल जैसे कि दे होता है और दे का Possessive Adjective हम लगाते हैं तो देयर होता है, राइट। तो पारुल और कैरन ने मुझे उनके घर से फ़ोन किया। Question number four, you are very happy, तुम बहुत खुश हो because you have passed, क्योंकि तुमने तुम्हारा ड्राइविंग टेस्ट पास कर लिया है। तो यू का Possessive Adjective हम यहाँ पर रखेंगे योर होता है। Question number five, we never forget to do, हम अपना होमवर्क करना कभी नहीं भूलते। तो वी का Possessive Adjective यहाँ पर आ जाएगा आर, राइट। इसका जो साउंड होता है वो आर होता है, ना कि our, it's our. Your dog is very cute, तुम्हारा डॉग बहुत क्यूट है। What is, अब कुत्ते का नाम पूछ रहे हैं तो डॉग क्या है, एनिमल हो गया, इसके लिए हम यहाँ पर इट का यूज़ करेंगे। तो इट का Possessive Adjective होता है it's.
हेलन परेशान है, हेलन इज़ वरिड। अब ये हेलन क्या है, फीमेल रिप्रेजेंटिंग है, राइट, और उसकी ग्रैंड मदर का यस्टरडे एक्सीडेंट हो गया, मतलब कल उसकी ग्रैंड मदर का एक्सीडेंट हो गया। तो हेलन के लिए जो Possessive Adjective आएगा that is her, her grandmother had an accident yesterday. My parents spend, मेरे पेरेंट्स ने, मेरे पेरेंट्स स्पेंड करते हैं फ्री टाइम, उनका फ्री टाइम। अब देखो पेरेंट्स क्या है, प्लूरल, मदर एंड फादर। तो अब इसके लिए हम पेरेंट्स प्लूरल नाउन है और प्लूरल नाउन होता है थर्ड पर्सन का दे, तो दे का Possessive Adjective हो जाएगा their. Oliver is wearing sunglasses today. अब ये ओलिवर यहाँ पर ही भी हो सकता है, शी भी हो सकता है। लेट्स अज्यूम कि ये ओलिवर, जैसे कि ज़्यादातर तो ही का ही नाम होता है, मेल रिप्रेजेंटिंग वर्ड होता है, तो ओलिवर के लिए उसके सनग्लासेस, तो यहाँ पर हम हिज रख देंगे। I have got a cat, मेरे पास में एक कैट है, उसका नाम डेजी है, मतलब यहाँ पर कैट के नाम की बात हो रही है, तो कैट के लिए अपन इट्स लगाएंगे। ऑलराइट, तो ये थे Possessive Adjective के एग्जाम्पल। मूव करते हैं Possessive Pronoun पर आते हैं। Here we have some example related to possessive pronoun. Let's see this and start answering them. The jumper belongs to Richard. Jumper Richard का है, राइट। जंपर का मतलब होता है उचकने वाला। रिचर्ड एक पर्सन है और जंपर एक नॉन लिविंग थिंग्स का ही नाउन है, राइट। इट इज़ हिज होगा। जैसे कि जंपर के लिए तो हम इट लगा चुके हैं, राइट, और रिचर्ड के लिए हम यहाँ पर उसका Possessive Pronoun लगाएंगे तो ये हो जाएगा हिज। इसका मीनिंग निकाल के देखते हैं। ये जंपर रिचर्ड का है, जंपर के लिए आ गया इट इज़ हिज, मतलब ये उसका है, राइट। इसी को हमने प्रोनाउन के फॉर्म में यहाँ पर लिखा हुआ है, एक तरफ नाउन दिए हुए हैं, एक तरफ प्रोनाउन लगाया हुआ है। तो जंपर के लिए तो इट आ गया और रिचर्ड के लिए हम हिज लगा देंगे। I have made my bed, मैंने अपना बेड लगा लिया है, but my sister hasn't made, लेकिन मेरी सिस्टर ने उसका बेड नहीं लगाया, तो सिस्टर के लिए हम लगाएंगे हर्स हो जाएगा। Can I borrow your rubber, क्या मैं तुम्हारी रबर उधार ले सकता हूँ। आई कांट फाइंड, क्योंकि मेरी रबर मुझे नहीं मिल रही है, तो यहाँ पर आई के लिए हम माइन लगा देंगे, राइट। और यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि इनके पीछे हर जगह नाउन मिसिंग है, कहीं भी नाउन का यूज़ देखने को नहीं मिल रहा, जबकि हमने Possessive Adjective में देखा कि पीछे नाउन गिवन था, यहाँ पर नहीं मिलेगा क्योंकि ये Possessive Pronoun के एग्जाम्पल्स हैं। This car belongs to my parent, ये कार मेरे पेरेंट्स की है, इट इज़। अब ये कार के लिए तो इट आ गया और पेरेंट्स के लिए यहाँ पर हमें, क्योंकि पेरेंट्स प्लूरल नाउन है, तो प्लूरल नाउन का जो Possessive Pronoun होगा वो होगा theirs.
These shoes belong to you, ये शूज़ तुम्हारे हैं, दे आर। अब देखो यहाँ पर दे आ रहा है शूज़ के लिए, राइट। तो इधर यू का Possessive Pronoun हम लगाएंगे तो यू का Possessive Pronoun योर्स होता है। This is Oliver's notebook, ये ओलिवर्स की नोटबुक है, राइट। अब पोजेशन लिविंग का है जो हमने नाउन में देखा था, इसका मतलब ये ओलिवर कोई पर्सन है, चांसेस हैं कि ये मेल ही होगा, तो इट इज़। अब ये नोटबुक के लिए तो इट आ चुका है, ओलिवर के लिए हम हिज लगा देंगे। हिज का Possessive Pronoun और एडजेक्टिव एक ही होता है। This is the parrots food, ये पेरेट्स का फूड है, इट इज़। अब देखो फूड के लिए तो इट आ गया और पेरेट के लिए हम यहाँ पर इट्स लगा देंगे, राइट। जीव जंतुओं के लिए इंसान को छोड़कर हम यहाँ पर इट का यूज़ कर सकते हैं। Kate and Ben own these house होगा यहाँ पर। केट और बेन का ये घर है, वो रहते हैं यहाँ पर, इट इज़। अब देखो हाउस के लिए तो इट आ गया। अब केट और बेन क्योंकि ये प्लूरल नाउन हो गया यहाँ पर, तो इधर हमें देयर्स लगा देना है। This umbrella doesn't belong to me, ये अम्ब्रेला मेरा नहीं है। इट इज़ नॉट माइन मतलब ये मेरा नहीं है। तो अम्ब्रेला के लिए तो हमने इट लगा दिया। अब यहाँ पर हम लिखेंगे कि ये अम्ब्रेला मेरा नहीं है, तो अम्ब्रेला के लिए तो इट आ गया, इट इज़ नॉट माइन। आई का Possessive Pronoun होता है mine. You have got a lot of toys, तुम्हारे पास में बहुत सारे खिलौने हैं। आर ऑल ऑफ देम, अब देखो यहाँ पर देम आ रहा है किसके लिए, टॉयज़ के लिए, राइट। तो यू का Possessive Pronoun हम यहाँ पर लगाएंगे तो योर्स हो जाएगा। क्या ये सबके सब तुम्हारे हैं, इसीलिए योर्स का यूज़ होगा। तो ये बेसिक सा डिफरेंस हमने देखा Possessive Adjective और Possessive Pronoun के बीच में, जहाँ पर हमने ये देखा कि Possessive Adjective अगर होता है तो Possessive Adjective के साथ में हम इसके आगे नाउन देखते हैं, लेकिन Possessive Pronoun अगर होता है, Possessive Pronoun, तो इसके आगे हमें नाउन को रखने की ज़रूरत नहीं होती, राइट। नाउन का यूज़ हम नहीं करते। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था दोनों के बीच में। होप दैट कि ये आपको समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा। If you like this video, ये क्लास आपके लिए हेल्पफुल रही है, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा, तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, शेयर करो ऐसे ही ग्रामर रिलेटेड नॉलेज के वीडियो उनके साथ में। और इस चैनल को इसके आगे के पार्ट्स देखने के लिए और भी ग्रामर रिलेटेड लेसन देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thanks for joining me in this video. I'll see you later. Very goodbye to all of you.